Pradhan, क्या ये मिस इन्फॉर्मेशन है क्या? मैं आप तक, आपके पास पहले इसीलिए आ रही हूं कि देश में बेरोजगारी है या नहीं, गरीबी है या नहीं, महंगाई है या नहीं, और ये मुद्दे हैं या नहीं, या ये मिस इन्फॉर्मेशन है? Coming back to you Shazia, लौट रही हूं।
नहीं नहीं, मिस इन्फॉर्मेशन तो वो है जो अभी हो रहा था।
हाँ।
मिस इन्फॉर्मेशन वो है जो अभी हो रहा था, और मुझे तो ऐसा लग रहा था कि शायद खाली bjp वाले के लिए अपने लिए प्रोग्राम है, क्योंकि इतना लंबा वो चल रहा था डायलॉग, वो मोनोलॉग। तो हकीकत यही है कि मिस इन्फॉर्मेशन स्प्रेड करने में bjp की एक्सपर्टीज है, और वो सोचते हैं कि मिस इन्फॉर्मेशन इतनी बम्बार्ड कर दो कि आदमी झूठ को भी सच मानने लगे। जो बिना आधार के इंफॉर्मेशन देना और सबको झूठ बोल देना, सबको क्या झूठ करार दे देना, आप जो बोलिए हम जो बोले वो सब झूठ है, जो सिर्फ bjp बोले वही सच है, यही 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 हकीकत है।
मैं गलत कह रही हूं Sharat Pradhan की महंगाई ज्यादा है, आरबीआई के गवर्नर भी गलत कह रहे हैं।
इनको इनको नहीं, आरबीआई गवर्नर तो बिल्कुल, आरबीआई गवर्नर जब एक्सप्रेस कर रहे हैं कंसर्न, लेकिन bjp वाले कंसर्न नहीं एक्सप्रेस करते हैं।
हम्म
उनको लगता है सब कुछ ठीक है। उनके हिसाब से कोई भी चीज जो जो जमीनी हकीकत है उसको डिनाई करते हैं, डिनाई। और क्योंकि उनके पास तमाम तरीके हैं कंट्रोल करने के लिए, मीडिया को कंट्रोल करने के लिए, तो वो झूठ को बम्बार्ड करके स्प्रेड करना चाहते हैं मिस इन्फॉर्मेशन। हकीकत यही है कि गरीबी बहुत बढ़ी हुई है, ऑफिशियल स्टैटिस्टिक्स हैं, पता नहीं ये कौन सी स्टैटिस्टिक्स जो अभी सुनाई गई हैं, लेकिन जो ऑफिशियल स्टैटिस्टिक्स हैं, तमाम सर नेशनल इंटरनेशनल सर्वेज बताते हैं कि अनएम्प्लॉयमेंट की क्या स्थिति है, बताते हैं गरीबी की क्या स्थिति है, प्राइस राइज इतना ज्यादा है।
हम्म
जो आदमी इन सब चीजों को डिनाई करे और सिर्फ इसमें रिवेल करे कि नहीं साहब हम तो फिफ्थ इकोनॉमी हो गए, फिफ्थ इकोनॉमी हो गए, ये ये दर्शाता है कि किस तरीके से रियलिटी से दूर रहने की आदत है। और जब आप डिनायल मोड में रहेंगे और झूठ को सच मानेंगे तो आप सोल्यूशन भी नहीं निकलेगा।
लेकिन Sharat Pradhan, हाँ, हम्म तो आंकड़े आंकड़े तो मैंने आंकड़े मैंने रखे शरद जी, लेकिन उसके बावजूद सरकार कॉन्फिडेंट है, 400 पार का नारा भी है, और 2014 और 2024 में कंपेयर करेंगे तो कोई तुलना दिखती नहीं।
तो यही प्रॉब्लम हो रही है कि आज की डेट में जो नहीं कौन, वही मैं बता रहा हूं, वही मैं बताना चाह रहा हूं। हाँ हाँ नहीं कि उसका उसका कारण गरिमा, उसका कारण बड़ा सिंपल है। रियलिटी से आदमी का अटेंशन डाइवर्ट करना और माइंड्स कैप्चर करने के लिए इनके पास एक धर्म को कन्वर्ट करते हैं, धर्म का विष बनाते हैं, और उस विष के जरिए से लोगों के माइंड्स को इतना ज्यादा पोल्यूट कर देते हैं कि आदमी उसी झूठ को सच मानने लगता है। तो ये इनका स्टाइल है और यही इनका तरीका है, इस वजह से ये कॉन्फिडेंट है।
नहीं तो विपक्ष की फेलियर भी है क्या कहीं?
और धर्म का जो भरपूर इस्तेमाल करते हैं तो वो सबके ऊपर टोटल विपक्ष फेलियर है।
ये तो इनकी स्ट्रैटेजी हो गई।
विपक्ष तो इससे ज्यादा जिम्मेदार है। जितना झूठ bjp स्प्रेड करती है उसको काउंटर करने के लिए विपक्ष ने कुछ नहीं किया है। ये सबसे ज्यादा इस डेमोक्रेसी में अगर विपक्ष कमजोर हो जाए उससे बदतर और कुछ नहीं हो सकता।
हम्म।
जो आज जो स्थिति है, जो जिस तरह जो कंडीशंस बुरी फैली हुई हैं सरकार के कारण, उसको काउंटर नहीं कर पाना विपक्ष का कंप्लीट फेलियर है।
हम्म।
और ये विपक्ष जो है, ये कहने को india alliance है, ये आपस में एक दूसरे के लिए से लड़ते रहते हैं, यही नहीं तय कर पाते हैं कि इनको लड़ना bjp से है कि अपने आप से लड़ना है।
नहीं, अब तो दिख ही नहीं रहा, अब तो वो अलायंस डिसअपियर दिख रहा है Sharat Pradhan.